हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम दिखाने जा रहे हैं आपको D C P three hundred ten से आप किस तरीके से जो है id card का प्रिंट कर सकते हैं एक ही बार में एक ही पेज के ऊपर। तो इसके लिए आपको थोड़ी सी सेटिंग करनी है अपने इसमें। जब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं copy एंड स्कैन का ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं जैसे ही तो पहला ऑप्शन आपको layout two in one I D मिलता है, तो यहीं से हम करेंगे। लेकिन इसमें और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आप इनको नीचे नीचे करोगे एनलार्ज एंड रिड्यूस का मिल जाता है, ठीक है। Copy एंड स्कैन पे देखते जाओगे तो बहुत सारे यहाँ पे आपको क्या है ऑप्शन मिल जाते हैं। लेकिन आपने जो सेट करना है id card को प्रिंट करने के लिए वो है लेआउट टू इन वन, और फिर इसको नीचे नीचे कर देना है यहाँ से और टू इन वन आईडी पे ओके कर लेना है। ये सेट टेम्प्रेरी आपका सेट हो जाता है। फिर आपको जिसे भी प्रिंट करना है आईडी को वो लेंगे आप और उसका फ्रंट साइड जो है यहाँ पर रख देंगे। इसी तरीके से रखना है जिस तरीके से मैं रख रहा हूँ और जिस जगह पे मैं रख रहा हूँ उसी साइड पे आपको रखना है, वरना आपसे गलती हो सकती है। क्या गलती हो सकती है मैं आपको भी बताता हूँ। तो चलिए पहले हम इसको क्या करते हैं, फर्स्ट फ्रंट पेज को इसको जो है स्कैन कर लेते हैं, copy कर लेते हैं। अगर कलर करना होगा तो कलर पे क्लिक कर लेंगे, वरना मोनो पे क्लिक कर लेंगे। तो अब ये लिख रहा है कि टर्न ओवर द आईडी, देखिए आपको यहाँ पे क्लियर दिख रहा होगा, turn over the ID and press start. तो हम क्या करेंगे, टर्न ओवर करके रखेंगे। लेकिन अगर आप इस तरीके से इसको रख देते हैं, यानी कि थोड़ा नीचे ले जाते हैं, पहले जहां आपने रखा था उससे अगर आप नीचे कर देंगे तो ये आप गलती कर देंगे। ये सोचेंगे कि नहीं पहले हमने इस जगह पे किया, अब नीचे करेंगे, तो ये क्या होगा, कुछ इस तरीके से आपका प्रिंट होकर आएगा। तो जैसे ही प्रिंट, अब ये कॉपिंग कर रहा है, तो जैसे प्रिंट होकर बाहर आता है मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरीके से ये प्रिंट होगा। मेरा प्रिंटिंग हो रहा है, तो अभी ये प्रिंटिंग जैसे ही बाहर आता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पेज मेरा प्रिंट होकर बाहर आ गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट पेज तो सही आ गया, लेकिन जो पीछे बैक साइड थी वो आधी कट गई है। क्यों? क्योंकि हमने इसको उठा के नीचे रखा। तो आपने किस तरीके से करना है वो देख लें। Copy पे आके जो जैसे लेआउट में आता है ऑप्शन टू इन वन का, उसको ओके करके आप copy करेंगे फ्रंट पेज को, जैसे कि फ्रंट पेज हमने रखा था सेम उसी तरीके से हम रखेंगे। उसके बाद अब कह रहा है कि turn over ID and then press start. अब हम देखिए टर्न ओवर कैसे करेंगे। पहला पेज जहाँ पे रखा था वहीं पे रहने देंगे, दूसरा उसी जगह पे हम टर्न ओवर करके रखेंगे, ना कि नीचे लेके जाएंगे, बल्कि उसी जगह पे हम टर्न ओवर करेंगे। और यहाँ से हम क्या करेंगे, फिर इसको कॉपिंग कर देंगे। तो यहाँ पे आपने फ्रंट रखा था ऊपर वाली साइड में, उसी साइड में आपने बैक रखना है टर्न ओवर करके, और फिर जो आपकी copy printing होगी वो बिल्कुल सही आएगी, जैसे कि आप चाहते हो कि एक पेज के ऊपर हमारा आईडी आ जाए। देखिए बिल्कुल सही तरीके से, अब इसमें कोई भी गलती नहीं है, बिल्कुल सही तरीके से आपका जो आईडी है ये प्रिंट होकर आ गया है। तो।